Hello students, welcome to our channel Learning Notebook. आज इस वीडियो में हम class 3 English Grammar का चैप्टर Prepositions करेंगे। इस चैप्टर का हर एक कंसेप्ट हम बहुत ही अच्छे से डिटेल में प्रैक्टिस एक्सरसाइज सॉल्व कर करके सीखेंगे, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। और अगर आप class 3 English Grammar का कोई और चैप्टर समझना चाहते हैं तो हमने अपने चैनल Learning Notebook पर इस पर सारी वीडियोस बनाई हुई हैं, आप उन वीडियोस को भी जरूर देखें। और अब Learning Notebook चैनल के व्हाट्सएप ग्रुप्स और टेलीग्राम ग्रुप्स भी अवेलेबल हैं, आप उन्हें भी ज्वाइन कर सकते हैं। Preposition is a word which shows relation between noun or pronoun and some other words in a sentence. तो Preposition स्टूडेंट्स वो वर्ड्स होते हैं जो रिलेशन शो करते हैं, किन के बीच में? नाउन या प्रोनाउन और जो बाकी वर्ड्स हैं सेंटेंस के उनके बीच में रिलेशन शो करते हैं। एग्जाम्पल से समझते हैं इन्हें। The books are in the bag. तो इस सेंटेंस में स्टूडेंट्स जो इन है वो एक Preposition है। अब अगर सपोज करो मैं ये इन हटा दूं, ठीक है, तो सेंटेंस क्या रह गया? The books are the bag. ये कोई सेंटेंस हुआ? क्या हमें ये समझ में आया कि जो बुक्स हैं वो बैग के अंदर हैं या बैग के बाहर हैं? नहीं ना। जैसे ही मैंने इधर इन लगा दिया हमें समझ में आ गया कि बुक्स जो हैं वो बैग के अंदर हैं। तो ये जो इन है इसने एक रिलेशन शो करा है बुक्स और बैग के बीच में। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, she wash the clothes with soap. तो इस सेंटेंस में जो ये विद है ये Preposition है, ठीक है। अब अगर थोड़ी देर के लिए मैं ये विद हटा दूं तो सेंटेंस क्या रह गया? She wash the clothes soap. अब ये नहीं समझ में आ रहा कि उसने सोप के साथ कपड़े धोए हैं या सोप के बिना कपड़े धोए हैं, ठीक है, पर विद लगाते ही हमें ये समझ में आ गया कि उसने सोप के साथ कपड़े धोए हैं। तो स्टूडेंट्स ये जो Preposition है विद, इसने रिलेशन एस्टैब्लिश किया है, रिलेशन शो किया है, ठीक है। तो ये काम होता है Prepositions का। Now let's see some commonly used prepositions. At, on, in, to, for, from, under, over, behind, in front of, before, after, near, between, by and with. तो ये जितनी Prepositions हैं स्टूडेंट्स, ये काफी, काफी कॉमनली यूज होती हैं ये Prepositions। जैसे कि आप कोई अपनी बुक रीड कर रहे हैं या आप न्यूज़पेपर रीड कर रहे हैं या हम कोई कॉन्वर्सेशन कर रहे हैं, तो उनमें ये Prepositions हमें दिखती रहती हैं।
तो अभी ये जो मैंने आपको पीछे Prepositions बनाई बताई हैं, ये सारी हम एक एक करके अच्छे से समझेंगे। So let's start with at, in and on. सबसे पहले हम तीनों में डिफरेंस समझ लेते हैं। In general we use at for a point. तो जो ये एट Preposition है, इसे हम जनरली यूज करते हैं एक पॉइंट को रेफर करने के लिए। पॉइंट यानी कोई स्पेसिफिक लोकेशन, जैसे कि स्कूल। मेरे को बोलना है मैं स्कूल में हूं, तो मैं कहूंगी आई एम एट स्कूल, क्योंकि स्कूल क्या है, एक स्पेसिफिक लोकेशन है। इसी तरह से park, I am at park. तो एट हम यूज करते हैं किसी पॉइंट के लिए जो रेफर कर रही हो स्पेसिफिक लोकेशंस को। अब है in. We use in for an enclosed space. In use होता है एनक्लोज्ड स्पेस को रेफर करने के लिए। फॉर एग्जाम्पल रूम, मैं रूम में हूं, I am in a room, ठीक है। बैग, अब जैसे कि बात करनी हो कि मेरी बुक्स बैग में है, my books are in a bag. In use करा है क्योंकि ये जो सब है रूम, बैग, ड्रॉर, ये सब एनक्लोज्ड स्पेस है। इसी तरह से drawer, handkerchief is in a drawer, ऐसे हम यूज करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, एनक्लोज्ड स्पेस को समझना जरूरी है। एनक्लोज्ड स्पेस यानी जो चारों तरफ से बंद हो, जैसे कि रूम, बैग, ड्रॉर, ये सब चारों तरफ से बंद है। अगर आप सोचेंगे कि स्कूल भी क्या एनक्लोज स्पेस है, नहीं, स्कूल एनक्लोज्ड स्पेस नहीं होता। पर स्कूल के अगर हम किसी क्लासरूम की बात करेंगे तो हाँ, वो एनक्लोज स्पेस होगा। तो आप कहेंगे I am at a school, पर क्लासरूम के लिए कहेंगे I am in a classroom, ठीक है। और फिर इन यूज होता है लार्ज सिटी के लिए भी। लार्ज सिटी जैसे कि आप बोलना चाह रहे हैं आई लिव इन मुंबई या I live in Paris, I live in Delhi. ये जब हम किसी लार्ज सिटी की बात करते हैं जब भी हम इन यूज करते हैं। अब मोस्टली स्टूडेंट्स को इन्हीं में कंफ्यूजन होती है, एट और इन में। अब मुझे यकीन है कि आपको समझ में आ गया होगा कि दोनों में क्या डिफरेंस होता है। अब थर्ड है ऑन। ऑन को यूज करना काफी इजी होता है। We use on for a surface. Surface जैसे कि अगर हम बात कर रहे हो टेबल की, वॉल की, फ्लोर की, जो एक सरफेस है जिसके ऊपर हम कोई चीज रख सकते हैं। For example, the book is on the table, तो मैंने ऑन यूज करा है क्योंकि टेबल जो है वो एक सरफेस है। इसी तरह से वॉल, जैसे कि मैं कहना चाहूंगी the painting is on the wall, जो पेंटिंग है वो वॉल पर है, वॉल यानी सरफेस पर है। और ऐसे ही floor, I am sitting on the floor, मैं फ्लोर पर बैठी हूं। I am sitting at the floor नहीं होगा, ऑन the floor, surface की बात कर रहे हैं हम एक।
आइए इन तीनों के एट, इन और ऑन के और एग्जाम्पल्स हम देखते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया एट हम एक पॉइंट के लिए यूज करते हैं, स्पेसिफिक लोकेशंस जैसे कि school, park. For example I am at school, I am at park. तो यहाँ पे मैं स्पेसिफिक लोकेशंस को रेफर कर रही हूँ, इसलिए मैंने एट यूज किया है। इसी तरह से we are waiting for you at bus stop, इसका मतलब है कि हम तुम्हारी वेट कर रहे हैं कहां पर, बस स्टॉप पर। अब देखिए बस स्टॉप जो है वो एक स्पेसिफिक लोकेशन है, इसलिए मैंने यहाँ पे एट यूज करा है। ऑन नहीं यूज करना आपने। आप कभी उसको कहें कि I am waiting for you on the bus stop, नहीं, वो गलत है, वो सरफेस नहीं है बस स्टॉप, वो एक स्पेसिफिक लोकेशन है, इसलिए हम एट यूज करेंगे। नेक्स्ट है इन, जो मैंने आपको बताया हम यूज करते हैं एनक्लोज्ड स्पेस के लिए या लार्ज सिटी के लिए। एग्जाम्पल्स देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे the ball is in the box, जो बॉल है वो बॉक्स के अंदर है, यानी एक चीज दूसरी चीज के अंदर है, तो ये एनक्लोज स्पेस है, इसलिए हमने इन यूज किया है। The book is in my bag, जो बुक है वो मेरे बैग में है। The pen is in the drawer, जो पेन है वो ड्रॉअर में है। तो ये बॉक्स, बैग, ड्रॉअर, ये सभी एनक्लोज्ड स्पेस है। I live in Mumbai, यहाँ पे मुंबई को रेफर कर रहे हैं जो एक लार्ज सिटी है, इसलिए हमने इन यूज किया है। अब नेक्स्ट है on. On is used for a surface, जैसे कि टेबल, वॉल, फ्लोर। तो इसके एग्जाम्पल्स देखते हैं। देखिए यहाँ पे हम बोलेंगे the ball is on the box. Box क्या है, एक सरफेस है, बॉल उसके ऊपर है। और यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि ऑन यूज हो रहा है क्योंकि वो टच कर रही है सरफेस को, जो बॉल है वो सरफेस को टच भी कर रही है, ठीक है। The book is on the table, जो बुक है वो टेबल पर है, हवा में नहीं है, वो टेबल की सरफेस को टच कर रही है। The painting is on the wall, painting wall पर है। I slipped on the wet floor, floor एक सरफेस है तो इसलिए हमने यूज करा है ऑन। अब नेक्स्ट Preposition है अंडर। अब अंडर में स्टूडेंट्स क्या होता है कि जो एक चीज है वो दूसरी चीज के बिल्कुल नीचे है। जैसे कि यहाँ पे हम बोलेंगे the ball is under the box, ये जो बॉल है वो बॉक्स के बिल्कुल नीचे है। अब ये जरूरी नहीं है कि वो बॉल बॉक्स को टच कर रही हो, इसमें ऐसे जरूरी नहीं होता है। अब जैसे कि मैं बोलूं the ball is under the bed, जो बॉल है वो बेड के नीचे है, तो वो बेड के बिल्कुल नीचे है।
Another example, the dog is under the tree. जो डॉग है वो ट्री के नीचे है, ठीक है, बिल्कुल ट्री जो ऊपर है उसके और वो बिल्कुल उसके नीचे है डॉग। तो यहाँ पे अंडर हम ऐसे ही यूज करेंगे जब कोई चीज दूसरी चीज के बिल्कुल नीचे है। अब नेक्स्ट Preposition है ओवर। ओवर हम यूज करते हैं जब एक चीज दूसरी चीज के ऊपर से मूव कर रही है। जैसे कि देखिए यहाँ पे ये बॉल इस बॉक्स के ऊपर से मूव कर रही है, तो हम बोलेंगे the ball is going over the box. इसी तरह से एग्जाम्पल्स और बताती हूँ। The thief jumped over the wall. जो थीफ है वो वॉल के ऊपर से जंप कर गया, ठीक है। The dog jumped over the fence. Dog जो है वो फेंस के ऊपर से जंप कर गया। तो ऐसी जगहों पे हम यूज करेंगे ओवर। अब नेक्स्ट Preposition है स्टूडेंट्स बिटवीन। बिटवीन हम यूज करते हैं जब कोई एक चीज दो चीजों के बीच में हो। तो यहाँ पे दो चीजें होनी जरूरी हैं। फॉर एग्जाम्पल इधर देखिए, ये जो बॉल है ये इन दो बॉक्सेस के बीच में है, तो हम बोलेंगे the ball is between the boxes, ठीक है। और एग्जाम्पल्स देखते हैं, यही मैंने यहाँ पे लिखा है। Priya is standing in between Jyoti and Tanu. जो प्रिया है वो ज्योति और तनु के बीच में खड़ी है। तो यहाँ पे ये जरूरी है कि दो चीजों के बीच में कुछ हो जब हम बिटवीन यूज करते हैं। नेक्स्ट है अमंग। अब ये जो अमंग Preposition है ये जब यूज होगी जब कोई एक चीज दो से ज्यादा चीजों के बीच में हो। जैसे कि इस पिक्चर में आप देख सकते हैं ये जो बॉल है वो ये चार बॉक्सेस के बीच में है, दो से ज्यादा बॉक्स हो गए, चार बॉक्सेस है इधर, तो हम बोलेंगे the ball is among the boxes. Another example is Priya is standing among her friends. Priya अपने फ्रेंड्स के बीच में खड़ी है, ठीक है, अमंग हर फ्रेंड्स यानी दो से ज्यादा फ्रेंड्स हैं उसके, उनके बीच में वो खड़ी हुई है। Old temple is hidden among the trees, तो यानी बहुत सारे ट्रीज हैं उनके बीच में जो एक पुराना मंदिर है वो छुपा हुआ है। तो ये डिफरेंस याद रखिएगा बिटवीन और अमंग के बीच में। अब नेक्स्ट Prepositions हैं behind and in front of, तो ये दोनों समझ लेते हैं। In front of the box, देखिए अब इस पिक्चर को देखिए, यहाँ पे ये जो बॉल है वो बॉक्स के आगे है, उसके पहले, उसके सामने है, तो हम कहेंगे in front of the box. अब यहाँ देखिए ये जो बॉल है वो बॉक्स के पीछे है, तो बोला जाएगा the ball is behind the box, box के पीछे है। अब इनके एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। Tree is in front of house, जो ट्री है वो हाउस के फ्रंट में है, उसके सामने है।
The house is behind the tree. जो हाउस है वो ट्री के पीछे है, बिहाइंड यानी पीछे। I am standing in front of the gate. मैं गेट के सामने खड़ा हूं। और इसी तरह से the lion is behind the gate. Lion gate के पीछे है। तो ये डिफरेंस है बिहाइंड में और इन फ्रंट ऑफ। अब नेक्स्ट Prepositions हैं अबव एंड बिलो। तो अबव में क्या होता है स्टूडेंट्स, अगर कोई चीज दूसरी चीज के ऊपर है, जैसे कि इधर ये जो बॉल है ये इस बॉक्स के ऊपर है, ठीक है, उसको टच नहीं कर रही है, उसके ऊपर है, तो ऐसे में हम बोलेंगे the ball is above the box. और बिलो क्या होता है, अगर कोई चीज दूसरी चीज के नीचे है, जैसे कि यहाँ पे ये जो बॉल है वो इस बॉक्स के नीचे है, टच नहीं कर रही है पर उसके नीचे है, जैसे कि the ball is below the box. और एग्जाम्पल्स बताती हूँ। There is a bird above your head. तो तुम्हारे सिर के ऊपर अगर एक बर्ड है स्टूडेंट्स, तो मैं क्या कहूंगी देख के, मैं कहूंगी there is a bird above your head, ठीक है। अब बिलो के लिए there is a tunnel 100 metres below the surface. तो इसका मतलब ये है कि अर्थ की सरफेस के 100 मीटर के नीचे एक टनल है, बिलो यानी नीचे, ठीक है। नेक्स्ट Prepositions हैं टू एंड फ्रॉम। स्टूडेंट्स ये दोनों ही Prepositions डायरेक्शन इंडिकेट करने के लिए होती हैं। जैसे कि अगर आप स्कूल जा रहे हो तो आप क्या बोलोगे, we went to the school, हम स्कूल गए थे। इसी तरह से अगर मार्केट गए थे तो उसके लिए हम बोलेंगे we went to the market. To use करा है अगर हम कहीं जा रहे हैं या गए थे। अब फ्रॉम क्या होगा, जब हम कहीं से वापस आए हैं, जैसे कि father has come from the office, father office से आए हैं, ठीक है, जब वापसी आए हैं किसी जगह से, जब हम फ्रॉम यूज करेंगे। Another example, we came back from the market, हम मार्केट से वापस आए। अब अपनी अगली Prepositions हैं आफ्टर एंड बिफोर। आफ्टर का मतलब होता है बाद में, जैसे कि Monday comes after Sunday, Monday Sunday के बाद आता है। अब बिफोर का मतलब होता है पहले, Sunday comes before Monday, Sunday Monday से पहले आता है। जुलाई कम्स आफ्टर जून, जो जुलाई मंथ है वो जून के बाद आता है। June comes before July, June month July से पहले आता है। तो ये बहुत सिंपल है, आफ्टर यानी बाद में और बिफोर यानी पहले।
अब हमने सारी Prepositions कर ली हैं, तो आइए उन पर एक प्रैक्टिस एक्सरसाइज करते हैं। Question is, tick the correct preposition. Students, यहाँ पे सेंटेंसेस गिवन है, Prepositions के ऑप्शंस गिवन है। हमें ये जो पिक्चर है, इस पिक्चर को देखकर सही Preposition यूज करनी है। तो पहला सेंटेंस देखते हैं, the dog is near, under या ऑन द कॉट। अब देखिए यहाँ पे ये जो डॉग है ये इस कॉट के कहाँ बैठा है, उसके पास में बैठा है, उसके ऊपर बैठा है या उसके नीचे अंडर बैठा है? यस, उसके अंडर बैठा है, तो हम यूज करेंगे ये under. The dog is under the cot. Next sentence, the cow is standing in, near या ऑन द लॉग। इस पिक्चर को ध्यान से देखिए, ये जो काउ है वो लॉग, ये जो है लॉग, क्या इसके अंदर खड़ी है, इसके पास खड़ी है या इसके ऊपर खड़ी है? यस, इसके पास खड़ी है, तो हम यूज करेंगे near. The cow is standing near the log. Next, the fan is over, under या ऑन द टेबल। इस पिक्चर को देखिए, यहाँ पे ये जो फैन है ये टेबल पर रखा हुआ है। हम क्या यूज करेंगे इस चीज के लिए, कौन सी Preposition यूज करेंगे? हम करेंगे ऑन द टेबल, क्योंकि ये जो फैन है ये टेबल की सरफेस पे है, टेबल की सरफेस को टच कर रहा है। So we will say the fan is on the table. The boy is standing behind, over या in front of the wall. तो देखिए इस पिक्चर को ध्यान से देखिए, ये जो बॉय है वो वॉल के पीछे खड़ा है, तो इसके लिए हम यूज करेंगे behind the wall. The boy is standing behind the wall. Let's see the next sentence. The lamp is lying by, at या ऑन द टेबल. ये जैसे कि अभी हमने फैन वाला एग्जाम्पल किया था वैसे ही है ये भी, जो लैंप है वो टेबल पर रखा हुआ है, तो इसके लिए हम यूज करेंगे on. Next, the map is over, on या बाय द वॉल। ये जो मैप है, इधर पिक्चर को देखिए, ये जो मैप है ये वॉल पर लगा हुआ है, तो इसके लिए भी हम ऑन ही यूज करते हैं क्योंकि वॉल एक सरफेस है और मैप उसके ऊपर लगा हुआ है। The book is in, under या ऑन द बैग। अब यहाँ पे भी हम पिक्चर देखते हैं पहले, ये, ये एक बैग है, उसके अंदर ये बुक रखी हुई है, तो हम यूज करेंगे in. The book is in the bag. Next, the pens are on, in या नियर द ड्रॉअर। अब इस पिक्चर में देखिए एक ड्रॉअर है ये और उसके अंदर पेन रखे हुए हैं, तो यही वो सेम चीज है जैसे बुक एक, अ, सॉरी, जैसे बैग एक एनक्लोज स्पेस होती है, ऐसे ही ड्रॉअर भी एक एनक्लोज स्पेस है, तो उसके लिए हम इन यूज करेंगे। The pens are in the drawer.
Next sentence, the cat is behind, before या नियर द कर्टेन। अब यहाँ पे जो कैट है ये इस कर्टन के पीछे है, तो हम यूज करेंगे behind. The cat is behind the curtain. Next, the river flows in, near या अंडर द ब्रिज। अब ये जो नदी है ये ब्रिज के नीचे से जा रही है, तो हम यूज करेंगे under the bridge. Next question is put the suitable preposition. तो यहाँ पे मैं आपको ऑप्शंस दे रही हूँ, इधर काफ़ी सारी Prepositions ऊपर लिख दी हैं और नीचे आपको वही सेंटेंसेस हैं उनके ब्लैंक्स फिल करने हैं using one of these prepositions. First sentence is my parents live dash Paris. अब देखिए इस सेंटेंस में कहा जा रहा है कि मेरे पेरेंट्स पेरिस में रहते हैं। अब यहाँ पे मैंने आपको बताया था जब ऐसी किसी लार्ज सिटी का नाम गिवन होता है तो इसमें हम यूज करेंगे इन, तो आएगा my parents live in Paris. Next sentence, from seven dash eight P M I will be in the park. अब देखिए यहाँ पे टाइम को एक टाइम के बारे में बताया जा रहा है कि सात बजे से आठ बजे तक मैं पार्क में होंगी। तो स्टूडेंट्स जो टू Preposition मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताई थी कि वो डायरेक्शंस के लिए यूज होती है, यही टू Preposition टाइम के लिए भी यूज होती है। जब हमें ऐसे बताना होता है ना कि सात बजे से आठ बजे तक, तो ऐसी जगहों पे हम टू यूज करेंगे। तो इधर आएगा from seven to eight P M I will be in the park. The ball is lying dash the bat and the box. तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो बॉल है वो बैट और बॉक्स के बीच में है। अब देखिए मैंने आपको बताया था दो चीजों के लिए, जब कोई चीज दो चीजों के बीच में होती है उसके लिए हम यूज करते हैं बिटवीन। तो आ गया between. We write dash a pen, हम पेन से लिखते हैं, पेन के द्वारा लिखते हैं, तो इसके लिए हम यूज करेंगे with. We write with a pen. Next sentence is there is a big mall dash our school. अब देखिए एक बड़े मॉल की बात हो रही है, वो स्कूल के कहाँ होगा, स्कूल के पास में होगा, तो उसके लिए हम यूज करेंगे Preposition near. Next, I am dash the bus stop. मैं बस स्टॉप पर हूँ, तो बस स्टॉप एक स्पेसिफिक पॉइंट को, अ, बता रहा है कि एक स्पेसिफिक पॉइंट पे है वो, तो इसके लिए हम यूज करेंगे at. I am at the bus stop. September comes dash August. तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि सितंबर अगस्त से पहले आता है या बाद में आता है, आप बताइए बिफोर या आफ्टर क्या आएगा इधर, आएगा after.
He took rest dash a tree. उसने आराम किया ट्री के नीचे, under a tree. Next sentence, she will come back dash dinner. इसका क्या मतलब है कि वो डिनर से पहले वापस आ जाएगी, तो इसके लिए हम यूज करेंगे before. Next, the plane is flying dash the village. जो प्लेन है वो विलेज के ऊपर उड़ रहा है, यानी above the village. Next, will you be going to your office dash foot. क्या तुम ऑफिस, अपने ऑफिस जाओगे, पैदल जाओगे? फुट पे यानी पैदल। तो स्टूडेंट्स जब हम फुट की बात करते हैं तो याद रखिए हम इसके लिए हमेशा ऑन यूज करेंगे, तो यहाँ पे आएगा on foot. No I will be going dash car. नहीं मैं कार से जाऊंगा। अब जब कार की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे मैं ऑन कार नहीं लगाऊंगी, यहाँ हम कहेंगे बाय कार। फुट के लिए हमेशा ऑन यूज होता है, बाकी व्हीकल्स के लिए जैसे कार हो गया, स्कूटर हो गया, इनके लिए हम बाय यूज करेंगे। No I will be going by car.